नमुश्कार में उप्रिया आज है आठ नवंबर चले जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खब्रों को रेलवे पीस्यू में इंजीनिर की भरती के लिए मांगे गये आवेदन भारख सरकार के रेल मंत्राले के अधीन आने वाली मिनी रतन कम्पनी राइट्स लिमिटेड ने नया भरती विग्यापन जारी कर दिया है कम्पनी की तरफ से कुछ दुरों पहले जारी किये गये विग्यापन के अनुसार सिविल, इलेक्ट्रिकल और मेक्यानिकल ट्रेट्स में कुल 170 इंजीनिर पदो पर भरती के लिए योग्य उमिद्वारों से आवेदन आमंत्रित किये गए है योग्य और इच्छो कुमिद्वार राइट्स लिमिटेट की आधिकारिक वेबसाइट recruit.rights.com पर उपलब्द कराएगा है ओनलाइन आप्लिकेशन फॉर्म के माधहम से आवेदन कर सकते हैं आवेदन करने की प्रक्रिया 5 नवंबर से शुरू हो चुकी है जो कि 26 नवंबर 2020 की शाम 5 बजे तक जारी रहेगी तीसरे चरन के चुनाफ के बाद जारी हुए एग्जिट पोल बीते दिन विधानसभा चुनाफ के तीसरे चरन के मतदान को पूरा करवाए गया जिसके बाद बिहार विधानसभा चुनाफ के तीनों चरनों का समापन सफलता पुरवक करवा दिया गया है वही चुनाफ के तुरंत बाद एग्जिट पोल जारी किये गया रिपब्लिक टीवी जन की बात की जाये तो एग्जिट पोल में महागठ बंदन को सपष्ट बहुमत मिलने का अनुमान लगाते वे 138 सीटे दी गई है वही एबीपी सी वोटर के सरवे में महागठ बंदन के लिए 120 सीटे मिलने का अनुमान लगाये गया है रिपोर्ट के नुसार पिछले चुनाफ के मुकाबले जद्यू का वोट शेयर 5 फीसिदी कम दिख रहा है जबकि राज़त पिछले चुनाफ से वोट परसेंटेज के मामले में फाइदे में नजरा रही है जिसके बाद NDA को 116, UPA को 120, वही लोचपा को एक और अन्य को 6 सीटे मिलने का अनुमान सी वोटर्स ने लगाया है इसके साथ ही India Today Access के सर्वे में बिहार के 24 स्वीसिदी लोगों ने तेजस्वी आदफ को मुख्यमंत्री पद के लिए अपनी पहली पसंद बताया है एकजिट पोल सर्वे के अनुसार नितीश कुमार की विदाई लगभग तैमानी जा रही है बोध गया के महाबोधी टेंपल में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास महाबोधी मंदिर परिसर भगवान बुध के जीवन से सम्मंधित चार पवित्र स्थलों में से एक है और विशेश रूप से ज्यान की प्राप्ति के लिए है पहला मंदिर समराट अशोग द्वारा तीसरी शताबदी इसापुर्व में बनाये गया था और वर्तमान मंदिर पांचवी या छटवी शताबदी से है यह सबसे पुराने बौध मंदिरों में से एक है जो पूरी तरह से इट से बनाये गया था अभी भी भारत में गुप्त कालीन अवधी से खड़ा है मुख्य मंदिर की दिवार की ओसत उचाए 11 मीटर है और इसे भारतिय मंदिर बास्तोकला के शास्त्रिय शैली में बनाये गया है इसमें पुर्व और उत्तर की ओर से प्रवेश द्वार है और कम तहखाने है जिसमें हनी सकल और गीज डिजाइन के साथ सजावट की गई है पटना में गंगा घाट पर ही होगा छट कोरोना के महाल में दुर्गा पूजा के आयोजन पर लगी रोग के बाद यहां उमीद जताई जारी थी कि शायद अब छट पूजा पर भी कोरोना का ग्रहन लग सकता है पटना के प्रमंडलिय आयुक्त के आदेश के बाद अब छट पूजा के आयोजन का रास्ता पूरी तरीके से साफ हो गया है प्रमंडली आयुक्त ने पटना के डियम और नगर आयुक्त को निर्देश दिया है कि वो छट महापर्फ के आयोजन को लेकर गंगा घाट पर तयारी अपनी पूरी करे और गंगा घाटों की साफ सफाई के साथ साथ वहां बैरिकेडिंग और सोशल डिस्टेंसिंग का पूर पालन किया जाए बिहार में कोरोना के मिले 800 से ज्यादा मामले बिहार में कोरोना प्रभावितों की संख्या में गिरावर देखने को मिली है स्वास्त वभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जारी किये गया आकडों के नुसार कोल मिलाकर 819 लोग पॉजिटि भागलपूर में 7, भोजपूर में 3, बकसर में 6, दर्भंगा में 30, पुर्वी चमपारन में 17, गया में 57, गोपाल गंज में 17, जमूई में 9, जुहानावाद में 20, कैमूर में 8, कटिहार में 5, किशन गंज में 9, लखी सराय में 10, मधिपूरा में 14, मधुभनी में 12, मुंग भागलपूर में 17, शिवहर में 7, सीता मधी में 15, सिवान में 11, सुपॉल में 6, वैश्राली में 10, पश्रुम चमपारन में 13 मामले सामने आ चुके हैं, वही बिहार में अब तक सक्रिय मामलों की संख्या 673 पर पहुँच गई है, वही 1136 लोगों की जान जा चुकी है दर्भंगा एरपोर्ट से आज भरी जाएगी पहली उडान, दर्भंगा एरपोर्ट का विद्यापती टर्मिनल रवबन कर तयार हो चुका है, वही आज से यहां से विमानों का परिचालन बेश शुरू हो जाएगा, जिसके परिडाम स्वरूपात से दिल्ली मुंबई और बैंगलोरों के लिए हवाई सेवा की शुरूआत हो जाएगी, बाच नमबंबर को उडान को लेकर दर्भंगा एरपोर्ट में, एरफोर्स, एरपोर्ट अथॉर्ट अफॉर्ट अफ इंडिया और जुला प्रसाफ्शन के अधिकारियों की एक एहम बैठा करवाई गई जि राची पटना स्पेशल ट्रेन, रेल्वे ने राची पटना की बीच हर दिन ट्रेन चुलाने का एलान किया है, जो लोग तेवहारों के सीजन में अपने घर आना चाहते हैं, तो ऑनलाइन माधिम से टिकेट बुकिंग करवा सकते हैं और यात्रा का अनंद ले सकते हैं, मिल भारत के तिहास में आज की तारीक कई कार्णों से है दर्ज, जिसकी शुरुआत साल 1661 में हुई, सिख धर्मगुरू हर रोय ने आज ही के दिन साल 1661 में दुनिया को अलविदा कह दिया था, राहूल द्रविर और सचिन तिंदुलकर ने 1999 में एक दिवसिय क्रिकेट मैच मे 331 रनकी साज़धारीकर विश्व कीर्तीमान आज ही के दिन स्थापित किया, भारत का पहला मानव रहित अंतरिक्ष मिशन चंद्रियान एक 2008 में चंद्रमा की कक्षा में पहुचा, भारत सरकार ने 2016 में बड़े नोटों को विमुद्री करन किया, जिसमें 500 और 1000 रुपे के अवैद खोशित किया गया था, इसके साथ ही भारत की प्रसिद्र कथक नित्यांगना सितारा देवी का जन्म आज़ी के दिन साल 1920 में हुआ, भाजपा के वरिशनेता और पुर्फ प्रधानमंत्री लाल कृष्ण अडवानी का जन्म भी आज़ी के दिन साल 1929 में हुआ था सीनियर बीटेक के किताबे लेकर वो जूनियर में बाड़ते हैं, आमतोर पर ऐसी मोटी महंगी किताबे यूही कबाड़ी वालों को बेचती जाती थी, मगर अब ऐसी ज़रूरत छात्रों के काम आ रही है, इस क्यामपेन से जुड़े सदस्से निरंजन कुमार ने बताया ह कि इस से उन छात्रों को फायदा मिलेगा, जो महंगी किताबे नहीं खरीद पाते हैं, और कई बार आभाव के कारण ही उनकी पढ़ाई प्रभावित हो जाती है विश्रुपत मंदर में बीते दिन दिखी अनोखी शादी गया जिले की दृष्ठी बाधित पिंकी और महरास्ट्र नागपूर के गोपाल ने विश्रुपत मंदर में शादी की गनेश आवाहन पंचुदेगता आवाहन के साथ नय दमपती को अश्रवाद दिया आपको बदा दे इस शादी की सबसे बड़ी खासियत यही रही कि पिंकी का दूला गोपाल साथ जन तक साथ निभाने का बादा करने के लिए गया से 1200 किलोमीटर दूर महरास्ट्रो नागपूर से चल कर पहुँचा था शादी के समय दोनों ही दिव्यांग काफी प्रसन न नजर आए मधुवणी के बेनी पट्टी के उमिद्वार नीरत जहा की गई जान बिहारवदान सबाचुनाव के तीसरे और आखरी च्वरन में 15 जिलों के 78 सीटों पर मतदान बीते दिन संपन्न करवाए गया इसे बीच मधुवणी के बेनी पट्टी सीट से निर्दली उमिद्वार नीरत जहा ने दुनिया को अलविदा कह दिया है आपको बता दे नीरत जहा कोरोना से संक्रमित पाई गया थे इसके बाद ही उन्हें कई दिनों से अस्पताल में भर्ती करवाए गया था आपको ये भी बता दे कि उनका इलाज पटना एमस में करवाय जा रहा था नीरत जहा के गुजर जाने के बाद उनके समर्थकों में शोक की लहर है आपको बता दे कि नीरत जहा जदियू से जुड़े थे लेकिन चुनाव से ठीक पहले नाराज होकर उन्होंने पाटी से इस्तिफा दे दिया था और निर्दलिये मैदान में उतरने का फैसला लिया था श्रादी समारों की तरह सजा कई आदर्ष मतदान केंद्र बिहार में आखरी चरण की तहत बीते दिन मतदान की प्रक्रिया पूरी करवादी गई है वहीं के श्रंगंज में चुनाव के दौरान मतदाताओं को लुभाने के लिए कई जिलोप में आदर्ष बूत को श्रादी समारों की तरह सजा जाए गया था आलम तो ऐसा था कि अगर इन आदर्ष मतदान केंद्रों के बाहर ये ना निखा जाए कि यहाँ मतदान करवाए जा रहा है तो कोई भी धोखा खा जाए इतना ही नहीं कई बूठों पर तो खेलने कूदने की विवस्था भी की गई थी इस तरह के मतदान केंद्रों से आम नागरी काफी जादा खुश और संतुश नजर आए। नागरी काफी जिसका सर किसानों पर पड़ता है। ने कहा कि राजद नेता, तेजस्वी आदव और लोजपा नेता, चुरागपा स्वान को अपना राजद नितिक करियर जमीनी स्तर से शुरू करने की जरूरत है। सिर्फ बकैती करने से बिहार में कुछ भी नहीं बदनने वाला है। इतना ही नहीं मीडिया हाउस से बाचीत के दौरान पुषपंप्रिया चौतरी ने यह दावा किया है कि उनकी पार्टी को जीत मिल रही है, विहार को बदलने की पूर जोर कोशिश रहेगी हमारी, हर वर्ग और समुदाय का हमें भरपूर समर्थन मिल रहा है। राजद उमिद्वार के खिलाफ मामला हुआ दर्ज, भले ही बीते दिन चुनाफ खत्म हो गये हैं, मगर कई उमिद्वारों की परेशानी बढ़ गई है। आपको बता दें कि साल 2018 में हुए लोकसभा की उप चुनाफ में सरफराज आलम चुनाफ जीत कर सांसत बने थे। उधर कटिहार में कदवा प्रखंड के मतदान पर 14 बुथो पर बोट का बहिशकार ग्रामीनों ने कर दिया। लोग जोवा और मीनापूर में रेलवे पर संपार फाटक की मांग कर लंबे समय से करते आ रहे हैं। इसके साथ ही सुपोल के पीपरा चेतर के दुवियाही स्थित दुलारी टोले के लोगों ने सड़क की मांग को लेकर मतदान का बहिशकार कर दिया। में सुपोली वधानसवा चेतर के बूद संक्या 148 का बढ़वा गया के लोगों ने बुनियादी सुपधाओं के आभाद की कारण मतदान का बहिशकार कर दिया। महाराश्र सरकार के नेता संजय राउत ने बिहार वधानसवा चुनाव को लेकर की भविश्यमाणी। इस बार वधानसवा सीटों के परिणाम आने में हो सकती है देरी। वोटों की गिंती में थोड़ा अधिक समय लग सकता है। बताये गया है कि आयोग ने सभी स्टॉंग रूम की सक्त सुरक्षा की ववस्ता की है। वहाँ CCTV क्यामरे लगाएगे हैं कोई भी मिद्वार या दल के प्रतिनिधी इसे देख सकते हैं। हज यात्रा के लिए ओनलाइन आवेदन की प्रक्रिया हुई शुरू। हज यात्रा जाने के इच्छा रखने वालों के लिए खुश खबरी। हज यात्रा जाने के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। जिसकी बाद बीते दिन से छुक यात्री अपनी यात्रा का रेजिस्ट्रेशन आसानी से करवा सकते हैं। आपको बता दे आवेदन करने की अंतिम तारिक 10 दिसंबर तै की गई है वहीं हज यात्रा जाने के छुक यात्री के लिए हजुकमीटी की आधिकारिक वेबसाइट हजुकमीटी.gov.in पर फॉर्म का प्रारूब अप्लोड कर दिया गया है। गौर करने की बात यह है कि कोरोना के कारण पहले इस यात्रा को निरस्त कर दिया गया था लेकिन साल 2021 की हज यात्रा के लिए ओनलाइन आवेदन की प्रक्रिया बीते दिन से शुरू हो गई हालाकि यात्रियों को कोरोना की गाइडलाइन का पालन करना होगा। शेहनास गिल ने लाइव आकर अपनी सगाई को लेकर बताई एहम बात। इस पर शेहनास ने कहा मेरी नहीं होगी यार मेरी ऐसी किसमत कहा। शेहनास के इस बात को सुनकर अरजुन हसने लगते हैं। रोहित शर्मा पर भड़के भारत के पुर्फ कप्तान दिलिप वेंग सरकर। भारत के पुर्फ कप्तान और चीफ सेलेक्टर है चुके दिलिप वेंग सरकर ने रोहित शर्मा पर नाराजगी व्यक्त की है। सनराइजर हैदरबाद के खिलाफ मैदान में उत्रे रोहित शर्मा को देखकर वो उन पर खूब बरसे। रोहित हैंस्ट्रिंग के समस्या से जूज रहे थे जिसके चलते उनको अस्ट्रेलिया इदौरे के लिए टीम इंडिया में शामिल नहीं किया गया था। रोहित मुंबई इंडियन के टीम में तीन मैच के बाद लोटे थे और उन्होंने मैच खत्म होने के बाद कहा था कि वो पूरी तरह से फिट है। जिस पर दिलिब वेंग सरकर ने मीडिया से बादशीत करते वे कहा कि यह दल्चस्प है कि रोहितर शर्मा जोकी टीम इंडिया के सबसे बहतरीन बल्लेबास है जिनको कुछ दूरों पहले ही टीम इंडिया के फीजियो द्वारा और अस्ट्रेलिया इदौरे के लिए 57.91 प्रतिशत वोट बिहार विदानसवा चुनाव में तीसरे चरण का मतदान बीते दिन करवा दिया गया है जिसमें 15 जिलों के 78 विदानसवा चेत्रों में 1094 प्रत्याश्यों की किस्मत का फैसला लिया गया है जिसके बाद पस्चिम चंपारन में 56.02 प्रतिशत पूर्व प्रतिशत अररिया में 54.58 प्रतिशत किशन गंज में 62.55 पूर्णिया में 69.25 प्रतिशत कटिहार में कुलमिलाकर 61.57 प्रतिशत वोट पड़े इसके साथ ही मध्यपुरा में 69.27 सहडसा में 60.20 प्रतिशत दर्भंगा में 54.91 मुझाफपरपुर में 57.57 वैशाली में 52.68 68 प्रतिशत समस्तिपुर में 58.15 प्रतिशत वोट पड़े हैं पेटियम SBI क्रेडिट कार्ड हुआ लॉंच कुछ जिनों पहले पेटियम ने क्रेडिट कार्ड लॉंच करने की घोशना कर दी थी जिसके बाद पेटियम ने SBI कार्ड के साथ मिलकर कॉन्टाक्टलिस पेटियम SBI क्रेडिट कार्ड लॉंच कर दिया है क्रेडिट कार्ड पर अलग-अलग फायदे भी यूजर को दिये जा रहे हैं आपको बता दे कंपनी में दो वेरियंट है जिसमें क्रेडिट कार्ड लॉंच किये गया है जिसके तहत पहला पेटियम SBI और दूसरा पेटियम SBI कार्ड सेलेक्टिव दोनों ही वीजा कार्ड होंगे आप पेटियम के अप से इन्हें पूरी तरीके से मैनेज कर सकते हैं आपको बता दे कि पेटियम SBI कार्ड सेलेक्ट लेने पर आपको पेटियम First की Free Membership मिलेगी और 750 रुपे का Cash Back भी साथ में मिलेगा इसके अलावा दूसरे benefits की बात करें तो आपको पेटियम पर movie, tickets, पेटियम malls, shopping और ticket travel पर 5 प्रतिशुद Cash Back भी मिलेगा अब आईए जानते सराफब बजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव अगर हम सराफब बजार की बात करें तो सोने का भाव 7 नवंबर को 22 क्यारट के लिए प्रति 10 ग्राम 50,810 रुपे था वही 24 क्यारट के लिए प्रति 10 ग्राम 51,810 रुपे था वही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो 65,400 रुपे था इसके अलावा राजधानी पत्ना में पेट्रॉल की कीमत 83.82 रुपे प्रती लीडर थी वहीं डीजल 76.89 रुपे प्रती लीडर था कल हमारे द्वारा पुछेगे सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप में सुजिन यूजर का कमेंट हमें अच्वा लगा है उनके नाम है शिफचंकर कुमार, जयजी तेंद्र, विकी कुमार, ओमकार सिंग, रिंकिन निराली, व्रजेश तिवारी, यो यो जी, सोनु कुमार, सोनु यादव, जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे, तो चलिए बढ़ते आज के सवाल क्यों, आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके नुसार, तीनो चर्णो के मतदान की प्रक्रिया खत्म होने के बाद, किसका पढ़रा बिहार्वधान सभा चुना हमें सवाद.